नमस्कार, Godda jhar News में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं झारखंड की मुख्य बड़ी खबरों को। झारखंड में 27 लाख बच्चों की पढ़ाई चौपट। झारखंड में कोविड के बाद लागू हुए लॉकडाउन के बाद से सभी सरकारी स्कूल बंद हैं। बच्चे पिछले 14 महीनों से कैद हैं। इसकी पढ़ाई बाधित न हो, इसके लिए सरकार की तरफ से डिजिटल शिक्षा की व्यवस्था की गई है, लेकिन वो व्यवस्था ही पूरी तरह चौपट है। 14 महीने बीत जाने के बाद भी अभी तक सभी बच्चों को इससे जोड़ा नहीं गया है। राज्य में बच्चे के आर्थिक और यहाँ की भौगोलिक स्थिति को देखते हुए सभी स्कूलों को व्हाट्सएप ग्रुप बनाकर क्लास वाइज बच्चों को जोड़ने का निर्देश दिया गया था। राज्य के पैंतीस हजार चार सौ इकतालीस स्कूलों में से मात्र सत्ताईस हजार दो सौ पचासी स्कूलों ने अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप बनाए हैं। 8,000 स्कूल अभी भी ऐसे हैं जो सरकार के निर्देशों का पालन नहीं कर रहे हैं। राज्य के सरकारी स्कूल में कुल चालीस लाख साठ हजार एक सौ अड़तालीस बच्चे नामांकित हैं। स्कूल की तरफ से बनाए गए व्हाट्सएप ग्रुप में अभी तक मात्र बारह लाख तिरानवे हजार दो सौ इक्यावन बच्चों को जोड़ा गया है। लगभग सत-, लगभग 27 लाख बच्चे ऐसे हैं जो इस सरकारी व्यवस्था से दूर हैं, जिनकी पढ़ाई पहले 14 महीने से लगभग पूरी तरह चौपट हो गई है। 60 दिन में 233 शिक्षकों की कोरोना से मौत। झारखंड में कोरोना की दूसरी लहर 1 अप्रैल से लेकर 30 मई के बीच अभी तक लगभग 233 शिक्षकों की मृत्यु हुई है। इसमें से एक सौ पैंसठ सहायक शिक्षक और 68 पारा शिक्षक हैं। इनके अलावा स्कूलों के 23 अन्य कर्मियों को भी कोरोना से मौत हुई है। इसका खुलासा शिक्षा विभाग की ओर से राज्य भर से मांगे गए मृत शिक्षकों के ब्यौरे से हुआ है। ये सभी शिक्षक प्राथमिक और मिडिल स्कूल के हैं। झारखंड के ग्रामीण क्षेत्रों में 2 महीने में चौबीस हजार आठ सौ उनचास लोगों की मौत। कोरोना की दूसरी लहर के बीच झारखंड के ग्रामीण क्षेत्रों में चौबीस हजार आठ सौ उनचास लोगों की मौत हुई है। ये मौतें 1 अप्रैल से 4 जून के बीच की है। इसमें कोविड व अन्य कारणों से होने वाली मौतें शामिल है। झारखंड हेल्थ डिपार्टमेंट में आईईसी के सीनियर पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने बताया कि इस दौरान शहरी क्षेत्रों में होने वाली मौतों का फिलहाल डेटा तैयार किया जा रहा है। वहीं हेल्थ डिपार्टमेंट की ओर से जारी रोजाना रिपोर्ट के मुताबिक राज्य भर में 1 अप्रैल से 4 जून तक कोविड से उनचालीस सौ बीस मौतें हुई है। पहली लहर में अप्रैल 2020 से मार्च 2021 तक राज्य में 1114 मौतें हुई थी। उनचालीस सौ बीस मौतें मात्र 60 दिनों में हुई है। सिद्धार्थ त्रिपाठी ने बताया कि झारखंड का पॉपुलेशन ग्रोथ रेट दो दशमलव तीन आठ प्रतिशत प्रतिवर्ष है। यहाँ हर वर्ष 8.5 लाख बच्चे पैदा होते हैं, जबकि महीने में यह आंकड़ा इकहत्तर से बहत्तर हजार प्रति महीना है। वहीं सामान्य दिनों में राज्य में सत्तर हजार लोगों की मौत प्रतिवर्ष होती है।
मौसम विज्ञान के आधार पर झारखंड में आज यानी कि रविवार को राज्य में पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां और सिमडेगा में मेघ गर्जन, वज्रपात और तेज हवा के साथ हल्के से मध्यम दर्ज की बारिश होने की संभावना है। हालांकि विभाग के द्वारा इन कई इलाकों में कोई अलर्ट जारी नहीं किया गया है। राज्य के शेष जिलों में मौसम सामान्य रूप से शुष्क रहने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार दक्षिणी बिहार पर एक कम दबाव का चक्रवाती क्षेत्र कमजोर पड़ रहा है। बीते दिनों राज्य में इसके कारण मौसम में परिवर्तन दिखने को मिला था। हालांकि इस दौरान देश में मानसून की स्थिति भी बेहतर बनी हुई है। वर्तमान में मानसून केरल से आगे बढ़ गया है। इसके कारण 10 जून के बाद से राज्य में प्री मानसून बारिश देखने को मिल सकती है। हालांकि अनुमान है कि राज्य में मानसून 15 से 18 जून के बीच दस्तक दे देगा। वहीं पिछले 24 घंटों के दौरान राज्य में मौसम सामान्य रूप से शुष्क रहा। राज्य में सबसे ज्यादा अधिकतम तापमान दुमका में 40 डिग्री सेल्सियस और सबसे कम न्यूनतम तापमान चाईबासा में 23.8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। आदिवासी कल्याण में राजभवन की भूमिका खत्म, सीएम ही सर्वसर्वा, अब टीएसी सदस्यों का कर सकेंगे मनोनयन। आदिवासी की मिनी असेंबली माने जाने वाली झारखंड जनजातीय परामर्शदात्री परिषद के सदस्यों का मनोनयन अब मुख्यमंत्री कर सकेंगे। इसमें पूर्व की नियमावली के मुताबिक राजभवन की भूमिका नहीं होगी। एकीकृत बिहार के वक्त का लागू नियम राज्य सरकार ने समाप्त कर दिया है और नई नियमावली की अधिसूचना जारी की है। इसमें सदस्यों के मनोनयन का अधिकार राज्यपाल से लेकर मुख्यमंत्री को दिया गया है। मुख्यमंत्री इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं। पूर्व में इन सदस्यों के मनोनयन की अनुशंसा के लिए राजभवन को सरकार की तरफ से प्रस्ताव प्रेषित किया जाता था। हेमंत सरकार ने सदस्यों के मनोनयन के लिए दो बार नाम राजभवन को भेजे थे, लेकिन वहां से कुछ आपत्तियों और सुझावों के साथ इसे वापस कर दिया था। झारखंड में श्रमिकों को श्रम विभाग की ओर से कई सुविधाएं, रजिस्ट्रेशन करें और लाभ भी उठाएं। बच्चों की पढ़ाई लिखाई, शादी ब्याह जैसे मौके पर श्रमिकों की सहायता के लिए श्रम विभाग ने पंजीकृत मजदूरों के लिए कई योजना लाई है। मजदूरों को यह सुविधा महज एक सौ दस रुपये के पंजीयन पर सरकार उपलब्ध करा रही है। इस सप्ताह एक सौ पचहत्तर सेफ्टी किट के लिए एक एक हजार रुपये की राशि श्रमिकों के बैंक खाते में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के तहत सीधे हस्तांतरित कर दी गई है। श्रम अधीक्षक अभिषेक वर्मा ने बताया कि श्रमिकों के साथ जिला प्रशासन खड़ा है। विभाग से संचालित योजनाओं के तहत कोरोना संक्रमण काल में उन्हें राहत पहुंचाने के लिए समय समय पर राशि उपलब्ध कराई गई है। श्रमिकों के मेधावी पुत्र व पुत्री को छात्रवृत्ति योजना, श्रमिकों के मातृत्व प्रसुविधा योजना एवं श्रमिक सेफ्टी किट योजना के तहत ऑनलाइन आवेदन लिया जा रहा है। नब्बे दिनों तक कार्य करने वाले श्रमिक अपनी योग्यता के अनुसार इस योजना का लाभ उठा सकते हैं।
भाव खाने लगा प्याज, अब सरसों तेल हुआ नरम। बारिश का मौसम आते ही एक बार फिर से प्याज के भाव में तेजी आ गई है। रांची के बाजार में सोमवार के मुकाबले शुक्रवार को थोक बाजार में प्याज की कीमत में चार रुपये की तेजी देखने को मिली। दूसरी ओर राहत की बात यह है कि दोहरा शतक लगा रहा सरसों का तेल थोड़ा सस्ता हुआ है। अब यह बाजार में एक सौ सत्तर रुपये लीटर से भी नीचे आ गया है। चौबीस रुपये किलो बिकने वाला प्याज अचानक से अट्ठाईस रुपये किलो तक पहुंच गया है। व्यापारी बता रहे हैं कि आने वाले दिनों में प्याज के भाव में और तेजी आने की संभावना है। हेमंत सोरेन को ट्विटर पर गाली देने का आरोपित वार्ड पार्षद पुत्र गिरफ्तार, भेजा गया जेल। गढ़वा जिले श्री वंशीधर नगर थाना पुलिस ने राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ट्विटर पर ट्वीट कर गाली गलौज व अमर्यादित भाषा का प्रयोग करने के आरोपित वार्ड संख्या चार पूर्णा नगर गांव निवासी ऋषिकेश कुमार को गिरफ्तार कर शनिवार को न्यायिक हिरासत में गढ़वा जेल भेज दिया है। ऋषिकेश कुमार वार्ड संख्या चार के वार्ड पार्षद राजकुमार प्रसाद का पुत्र है। ऋषिकेश के विरुद्ध झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रखंड अध्यक्ष सह हुलहुला कला गांव निवासी अमर राम ने चार जून को थाना आवेदन देकर कार्रवाई करने की मांग की थी।